Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो ध्यान दीजिएगा। A cycle dealer offers a discount of ten percent and still makes a profit of twenty six percent. What is the actual cost to him of a cycle whose marked price is rupees eight hundred forty? तो अब यहाँ पर साइकिल का क्या कर दिया है, मार्क्ड प्राइस दे दिया है और ये बोला है कि एक cycle dealer जो है ऑफर कर रहा है, ठीक है, डिस्काउंट कितने का, टेन परसेंट का डिस्काउंट, और ये टेन परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद भी still makes a profit of twenty six percent, फिर भी उसे क्या आ रहा है, ट्वेंटी सिक्स परसेंट का Profit हो रहा है। तो कह रहा है कि what is the actual cost to him of a cycle, माने एक साइकिल का कितना एक्चुअल कॉस्ट होगा एक cycle dealer को, मतलब कि कितना सीपी है एक साइकिल का, ये कह रहा है, ये पूछा हुआ है what is actual CP, और मार्क्ड प्राइस दे दिया है उस साइकिल का कितना, एट हंड्रेड फोर्टी रुपीज़। तो ध्यान दीजिएगा, जब यहाँ पर सीपी, एसपी और एमपी की बात हो तो आपको एक डायग्राम बनाना चाहिए, और वो ये सीपी यहाँ लिखिए और एमपी यहाँ लिखिए, उसके बाद से एसपी यहाँ लिखिए। अब इन तीनों में रिलेशन होता है। देखिए क्या सीपी और एसपी में जो है हमेशा दो ही होंगे रिलेशन, वो होगा Profit परसेंट का और Loss परसेंट का। तो Profit परसेंट और Loss परसेंट जब निकालना होगा तो सीपी और एसपी का यूज करेंगे, और जब डिस्काउंट की बात होगी तो एमपी और एसपी के बीच में केवल डिस्काउंट की बात होगी, ठीक है। मतलब यहाँ पर हम लिखेंगे Profit परसेंट की बात, जो कि दिया हुआ है कितना Profit परसेंट होगा, कह रहा है कि Profit हो रहा है ट्वेंटी सिक्स परसेंट का, मतलब कि सीपी और एसपी में यूज करेंगे हम Profit परसेंट, याद रहे, और एमपी और एसपी के बीच में यूज करेंगे हम डिस्काउंट। डिस्काउंट कितना हो रहा है, टेन परसेंट का डिस्काउंट, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे डिस्काउंट, सॉरी डिस्काउंट परसेंट कितना है यहाँ पर, टेन परसेंट है। तो यहाँ पर इन तीनों का रिलेशन जो है डिस्काउंट परसेंट से निकलता है, और यहाँ सीपी, एसपी और Profit परसेंट का यूज करके हम क्या करते हैं, इन तीनों का रिलेशन निकलता है। ये बिल्कुल आपको याद होना चाहिए। तो क्या क्या दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर मार्क्ड प्राइस दिया हुआ है, मार्क्ड प्राइस दिया हुआ है एट हंड्रेड फोर्टी, तो यहाँ पे एमपी बराबर लिख लीजिए यहाँ पर एट हंड्रेड फोर्टी। अब ध्यान दीजिए, जहां पर दो चीजें पता होंगी वहां पर हम कैलकुलेट कर सकते हैं तीसरी चीज, मतलब कि इस पूरे में क्या था, इस, इस पूरे रिलेशन में क्या है, तीन चीजें, एमपी है, फर्स्ट है एमपी, दूसरा है डिस्काउंट और तीसरा है एसपी। तो इन तीनों में से दो तो पता हमें है, एमपी पता हो गया यहाँ पर एट हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ और डिस्काउंट परसेंट दिया हुआ है टेन परसेंट और एसपी निकालना होगा, तो हम एसपी निकाल सकते हैं। और इन तीनों रिलेशन में देखिए क्या है, यहाँ पर एस, यहाँ पर सीपी है, यहाँ पर Profit परसेंट है और यहाँ पर एसपी है। तो इन तीनों में क्या है, इन तीनों में केवल एक ही चीज़ पता है, Profit परसेंट, इसीलिए आप यहाँ पर इन तीनों को लेकर के सॉल्व अभी नहीं कर सकते। आपको पहले सॉल्व करना पड़ेगा यहाँ से इन तीनों में से, मतलब एमपी, डिस्काउंट परसेंट और एसपी से पहले निकालना पड़ेगा आपको एसपी, तब जाकर के सीपी निकलेगा। तो चलिए एसपी निकालते हैं, जब एमपी दिया है एट फोर्टी और डिस्काउंट दिया है टेन परसेंट।
तो पहले हम सॉल्यूशन लिखते हैं और गिवन क्या है उसको लिख लेते हैं पहले। तो गिवन में है MP of a bicycle, MP of a cycle equal to कितना दिया हुआ है, एट हंड्रेड फोर्टी रुपीज़, ठीक है। अब यहाँ पर डिस्काउंट परसेंट भी दिया हुआ है तो हम लिख देंगे इसको भी डिस्काउंट परसेंट, ये दिया हुआ है टेन परसेंट, टेन परसेंट, ओके। अब यहाँ पर जब एमपी मिल गया हमें और डिस्काउंट परसेंट मिल गया तो तुरंत आप निकाल सकते हैं। सो हम निकाल सकते हैं एसपी, और एसपी का फॉर्मूला होता है MP multiplied by in bracket hundred minus discount percent, discount percent upon hundred, ठीक है। इस फॉर्मूले का यूज करके हम निकाल लेंगे एसपी। तो एमपी कितना है एट हंड्रेड फोर्टी, तो यहाँ लिख लेंगे एट हंड्रेड फोर्टी मल्टीप्लाइड बाई यहाँ हो जाएगा हंड्रेड माइनस डिस्काउंट कितना है, टेन परसेंट डिस्काउंट है, तो हंड्रेड माइनस टेन अपान हंड्रेड, तो यहाँ पे मिल जाएगा एट हंड्रेड फोर्टी मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे मिल जाएगा नाइन्टी अपान हंड्रेड। ये जीरो से जीरो कैंसिल हुआ और इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, कैंसिल हो गया, मतलब हंड्रेड कैंसिल आउट हो गया वन से। और यहाँ पर ऊपर क्या हो गया, नाइन फोर जा क्या हो जाएगा, सॉल्व कर लेते हैं, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स का six, three carry over and nine eight जा seventy two, seventy two and three seventy five, मतलब कि सेवन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स रुपीज़ हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो हमने निकाल लिया एस पी, तो it implies हम यहाँ पे लिख सकते हैं फिर से कि S P is equal to हो गया सेवन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स रुपीज़। लेकिन आपको निकालना क्या है, सी पी निकालना है, what is the actual cost. तो Profit परसेंट भी दिया हुआ है ट्वेंटी सिक्स परसेंट, तो यहाँ पे वो भी लिख लेंगे, profit percent is equal to since profit percent is equal to दे दिया है कितना, ट्वेंटी सिक्स परसेंट, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे so actual cost of a cycle, so actual cost of a cycle, तो एक्चुअल कॉस्ट क्या होगा साइकिल का, वो इक्वल होगा CP of the cycle equal to क्या हो जाएगा, फॉर्मूला होता है सीपी निकालने का, वो होता है एसपी मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड में डिवाइड कर देते हैं हंड्रेड प्लस Profit परसेंट, Profit percent, ठीक है। तो आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा। तो एसपी कितना है यहाँ पर, देखिए सेवन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स होता है यहाँ पर, सेवन फिफ्टी सिक्स लिखते हैं यहाँ पे, मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा hundred upon hundred plus profit percent, मतलब twenty six twenty six percent यहाँ पे ऐड कर लेंगे, मतलब कि हंड्रेड प्लस ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हो जाएगा equal to seven hundred fifty six multiplied by ये हो जाएगा hundred upon one hundred twenty six. अब यहाँ ध्यान दीजिएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स से ये कैंसिल आउट हो सकता है और सिक्स टाइम्स में, क्योंकि यहाँ पर यदि देखिए हम ध्यान दीजिए, यदि हम क्या करें कि वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स में यदि हम मल्टीप्लाई करें सिक्स से तो क्या मिलेगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स का सिक्स हो जाएगा, three carry over and six two जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एंड थ्री फिफ्टीन, फिफ्टीन का five, one carry over, six six one seven. तो मतलब कि ये जो है वन ट्वेंटी सिक्स में यदि सिक्स मल्टीप्लाई करने पर इतना आ जा रहा है, इसका मतलब कि ये सिक्स बार में कट जाएगा, तो इतना वन जा वन और ये हो जाएगा सिक्स टाइम्स में, तो ये आपका आ जाएगा और सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो आपका यही आ गया क्या, एक्चुअल कॉस्ट ऑफ साइकिल या सीपी ऑफ द साइकिल, और यही आपका क्या है, आंसर है। तो यदि आप नए सब्सक्राइबर हैं, यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको ऐसे वीडियो मिलेंगे तभी आप, तभी जो है बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और यदि आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, आप शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों को और लाइक करते रहिए और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कुछ ना कुछ, ताकि मुझे इंस्पिरेशन मिलती रहे। आप लोगों का ही सहारा है मेरा। Thank you so much, bye.